नमस्ते विद्यार्थियों, Dr.kirti's hindi ki duniya में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए कक्षा नौवीं मराठी अक्षर भारती, इसका जो लेसन है आपका जी आई पी रेलवे, उसमें ये स्वमत दिया हुआ है कि रेल्वेचा शोध देशाच्या आर्थिक विकासाला गती देणारा आहे। तो हमें यह बताना है कि रेलवे की जो खोज हुई थी उससे हमारे देश का, देश के जो आर्थिक विकास है उसको गति मिली थी। तो इसके ऊपर हम क्या लिख सकते हैं, देखते हैं। रेल्वे लाईन भारतात सर्वत्र पसरलेली आहे, यानी रेलवे लाइन भारत में सभी दूर फैली हुई है। आणि हा प्रवासाचा सर्वात स्वस्त माध्यम आहे। और ये प्रवास यानी कि यात्रा का सबसे सस्ता माध्यम है। संपूर्ण देशात ये जा करण्याची सर्वात स्वस्त व मस्त सोय आहे। यानी कि रेलवे जो है पूरे देश में कहीं भी आने जाने के लिए सबसे स्व-, सस्ती और अच्छी, अच्छा माध्यम है। एका दिवसात करोडो लोक रेल्वेने प्रवास करतात। एक दिन में करोड़ों लोग जो है रेलवे से प्रवास करते हैं। त्यामुळे करोडो रुपयांची उलाढाल रोज होते। और इसीलिए करोड़ों रुपए की, अ, जो उलाढाल है वह रोज होती है, जेणेकरून देशाच्या आर्थिक विकासाला गती मिळते। और इसी कारण से इन पैसों से हमारे देश के आर्थिक विकास को गति मिलती है। रेलवे ने लाखों लोकांना रोजगार दिला आहे। रेलवे का जो, रेलवे की जो खोज हुई उसका एक फ़ायदा ये भी हुआ कि उससे हजारों लाखों लोगों को रोजगार मिला। माल वाहतुकीचा चांगला पर्याय आहे असल्यामुळे रेल्वे आर्थिक प्रगती साधणारा ठरला आहे। यानी क्योंकि माल को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने के लिए ये सबसे अच्छा माध्यम बना और इसीलिए आर्थिक प्रग-, प्रगति का भी ये सबसे अच्छा माध्यम है, क्योंकि रेलवे को तो पैसा मिल ही रहा है, जो भी माल एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है तो व्यवसायियों का व्यवसाय भी अच्छा चल रहा है और उससे उनकी इनकम जो है वो अच्छी हो रही है। रेल्वेच्या शोधाने आमचे वेळ वाचवले। ज-, जैसे ही रेलवे की खोज हुई उसके कारण हमारा समय, समय की बचत होना शुरू हुई। पहले एक जगह से दूसरे जगह जाने में बहुत लंबा समय लगा करता था, कभी-कभी दो-दो तीन-तीन दिन भी लगा करते थे, जो अब रेलवे से एकदम कम हो गए हैं। खडतर प्रवासातून मुक्ती दिली। पहले बैलगाड़ियों का प्रवास या पैदल प्रवास हुआ करता था और उसमें जो है धक्के खाते हुए जाना आना और बड़ा थकान हो जाती थी, तो उससे अब, अब हमें मुक्ति मिल चुकी है। लोक आपल्या उरलेल्या वेळेचा दुसरा योग्य, दुसऱ्या योग्य ठिकाणी सदुपयोग करू लागले। और लोग जो है अपने बचे हुए समय का, जो समय की बचत उनकी हुई है, उसका दूसरी जगह कहीं सदुपयोग करने लगे। रेलवे प्रवास स्वस्त असल्याने सर्वांना परवडणारा ठरला। और रेलवे का प्रवास क्योंकि सस्ता है इसीलिए सभी को वह परवड़ता है।
व देशासाठी मोलाचा व खऱ्या अर्थाने आर्थिक गती देणारा ठरला। और ये जो आ, मतलब रेलवे का प्रवास है, रेलवे से होने वाली इनकम है, वो हमारे देश के लिए बहुत ही कीमती रही और हमारे देश के आर्थिक विकास को सबसे ज़्यादा गति इसी से मिली। या हम कहें कि सबसे पहले आर्थिक विकास को गति मिलना कहाँ से शुरू हुई, तो वह रेलवे से ही शुरू हुई। विद्यार्थियों, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा ये मुझे बताइएगा ज़रूर। मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हो सके तो अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर भी ज़रूर से कीजिए, क्योंकि मिल बांट कर पढ़ने से ज्ञान बढ़ता है, कभी भी कम नहीं होता। इस बात को हमेशा ध्यान में रखिए। तो मिलती हूँ आपसे अगले किसी अच्छे से वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्ते।